अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबा कर सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में इस बेल बटन को जरूर दबाएं जिससे कि आपको आगे आने वाले सारे वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा लॉकडाउन में जब कुछ समझ में ना आए तो सिंपल से लापसी से आप बना सकते हैं बहुत ही आसान सी टेस्टी डिश ये है गुजराती कुजीन की फाड़ा रेसिपी बच्पन में मेरी मौ में से अक्सर बनाया करती थी ये मेरी फेवरिट डिश है तो चलिए इसे बनान इसका जो फ्लेवर आएगा इस डिश को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाएगा इसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी देड़ कप लापसी यानि के ब्रोकन वीड भी से कहते हैं इसे कुस-कुस भी कहा जाता है इसे डाल कर भून लेना है तो आप चाहें तो हलका सुनहरा ह भूने तक भूने या थोड़ा सा जादा गोल्डन कर ले यह आपकी चॉइस पर है तो इसे इस तरह से चलाते हुए मेडियम आज पर भून लेना है आप तुरंत ही देखेंगे कि लापसी के जो दाने हैं उसका रंग बदलने लगेगा पहले सफेद होगा फिर धीरे धीरे यह सुनहरा होता जाएगा तो इसी तरह से लगातार चलाते हुए इससे भून लेना है लगातार चलाने से लापसी के हर एक दाने अच्छे से भून जाएंगे तो यहाँ पर यह देखें लापसी के दाने भूने जा चुके हैं आप चाहें तो इससे थोड़ा सा और तीन कटोरी पानी तो यहां पर मैंने जितना लपसी लिया था उसका डबल पानी ले लिया है और इस तरह से प्रेशर कुकर में इसे डाल दूँगी और इसी के साथ डाल दूँगी आधा कप के बराबर दूद तो दूद से हलका जो क्रीमी फ्लेवर है मिल्की फ्लेवर है तो अब आँच को बंद कर दे और इस प्रेशर कुकर को ठंडा हो जाने दे ठंडा हो जाने के बाद यहां पर मैंने यह धकन हटा दिया और यहां पर आप देख सकते हैं कि काफी अच्छे से लपसी का हर एक दाना पक चुका है आखिर में आधा छोटा चमच कूटा हुआ इलाइची डाल दिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी इलाइची फ्लेवर को आखिर में डालने से उसका टेस्ट और खुश्बू दोनों ही बनी रहती है और और वी जादा टेस्टी बनाती है डिश को और यहां पर आप देख सकते हैं कि थोड़ा ठंडा होने पर य अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ जरूर शेयर करें मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और टेस्टी रेसिपी के साथ